Hello friends, study hack with MAHAK channel में आप सभी का स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो होगा Visual Basic 6.0 में हम कंपोनेंट डिस्कस कर रहे थे, डिफरेंट टाइप ऑफ कंपोनेंट्स हमने डिस्कस किए Visual Basic 6.0 की IDE में, राइट। तो आज का जो हमारा कंपोनेंट रहेगा डिस्कस करने के लिए वो होगा tool box control. Tool box control क्या होता है, टूल बॉक्स कंट्रोल कैसे काम करता है, कौन से कौन से controls को ये कंसिस्ट करता है, ईच एंड एवरीथिंग हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं टूल बॉक्स कंट्रोल। फर्स्टली हम ये देख रहे हैं कि contain a collection of tools that are needed for the project design shown in the figure, right. ये क्या कहना चाहते हैं कि टूल बॉक्स कंट्रोल होता क्या है। पहले हमें यूज़ करने से पहले हमें यही तो पता होना चाहिए ना कि टूल बॉक्स है क्या, कौन से टूल्स को कंटेन करेगा। वैसे तो इसके नेम से ही पता लग रहा है कि ये टूल बॉक्स कंट्रोल है। इसका मीनिंग क्या होगा कि एक ऐसा बॉक्स, एक ऐसा बॉक्स जो controls को या टूल्स को कंसिस्ट करता है, राइट। तो वही चीज़ यहाँ लिखे कंटेन। टूल बॉक्स कंट्रोल क्या है, contain a collection of tools. ये क्या करता है, कलेक्शन करता है टूल्स का, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टूल्स हैं उनको एक जगह पर कंसिस्ट करता है जो कि टूल बॉक्स कहलाता है। That are needed for the project design, जो प्रोजेक्ट डिज़ाइन में बहुत मोस्टली यूज़ किया जाता है। कहाँ यूज़ किया जा रहा है, प्रोजेक्ट डिज़ाइनिंग में, यानी विजुअल पार्ट बनाने में, ग्राफिकल पार्ट बनाने में हम टूल बॉक्स controls का यूज़ करते हैं। अब हमें ये कहाँ पर शो होगा, to show the tool box. Tool box को शो करने के लिए हम सबसे पहले मेन्यू बार में जाएंगे व्यू पर। व्यू पर जाने के बाद वहाँ पर आपको मिल जाएगा एक टूल बॉक्स का आइकन। व्यू पर आप जाएं, टूल बॉक्स आइकन पे क्लिक करें तब भी मिल जाएगा, या फिर जो आपके पास टूल बार होती है, टूल बार में भी आपको एग्जैक्टली यहाँ पर बटन मिलता है, शॉर्टकट मिलता है, जिससे आप टूल बॉक्स को शो एंड हाइड कर सकते हैं। तो user can place a tool on a form. यहाँ पर जो यूजर्स हैं वो क्या कर सकते हैं, कैन प्लेस अ टूल, वो टूल को प्लेस कर सकते हैं कहाँ पर, ऑन the form, form के ऊपर। जितना भी हम काम करते हैं वो फॉर्म पर ही होता है, चाहे वो ग्राफिकल हो या कोडिंग पार्ट हो। कोडिंग पार्ट अलग फॉर्म पे होता है, डिजाइनिंग पार्ट अलग फॉर्म पे होता है। रन टाइम पर, रन टाइम पर वो दोनों ही फॉर्म क्या करते हैं, इंटीग्रेशन में काम करते हैं, यानी कि एक साथ काम करते हैं। एक साथ काम करेंगे तो हमें ग्राफिकल और कोडिंग दोनों ही दिखेगा, लेकिन एंड टाइम पर जब रन टाइम की बात होती है, काम चाहे वो दोनों साथ में करेंगे, लेकिन हमें सिर्फ दिखेगा क्या, हमें सिर्फ ग्राफिकल पार्ट दिखेगा, सिर्फ जी यू आई दिखेगा, जो हम controls यूज़ कर रहे हैं सिर्फ वही हमें शो होंगे। कैसे शो होंगे वो आपको पता लग गया। यहाँ पर यूजर क्या है, can place a tool on form, किसी भी टूल को यूजर यूज कर सकता है और उसको फॉर्म पर प्लेस कर सकता है, and then work on it, और उसके साथ वर्क भी कर सकता है, काम कर सकता है। To place the tool on the form, अगर हमें किसी भी टूल का यूज़ करना है अपने फॉर्म पे तो कैसे यूज़ करेंगे, just click on the tool, किसी भी टूल पे क्लिक कीजिए जिसको आप यूज़ करना चाहते हैं, and draw the tool form, the tool appear on the form और the double click on the form. या तो आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए। ड्रैग कैसे करेंगे, सबसे पहले उस फॉर्म पे जिस भी आइकन को, जिस भी कंट्रोल को आप यूज़ करना चाहते हैं, टूल टूल बॉक्स में जाइए, टूल बॉक्स पे उस आइकन पे क्लिक कीजिए सिंपल, एंड उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए। और ड्रॉप कहाँ करना है आपको, उस प्लेस पर जहाँ पर आप फॉर्म फॉर्म पर उसका यूज़ करना चाहते हैं, किस पोजीशन पे यूज़ करना चाहते हैं। सेकंड मेथड क्या हो सकता है कि आप टूल बॉक्स पे जाइए, उस पर्टिकुलर कंट्रोल पर या टूल पर डबल क्लिक कीजिए, वो रैंडम प्लेस पर चला जाएगा। फॉर्म में किसी भी रैंडम प्लेस पर वो आपको दिखेगा और जैसे ही वो दिखने लग जाएगा, विजुअल हो जाएगा, आप उसको अपने अकॉर्डिंग सेटअप कर सकते हैं कि कौन सी पोजीशन पर आप उसे रखना चाहते हैं। The tool appear on the form, tool जो है फॉर्म पर दिखने लग जाएगा, या फिर आप डबल क्लिक कर सकते हैं, then the tool appear on form. Table summarizes the tool control. यहाँ पर हम एक टेबल देखेंगे या फिर आप कह सकते हैं डायग्राम देखेंगे टूल बॉक्स कंट्रोल का, जिसके अंदर हमें ये पता लगेगा कि कौन से कौन से टूल्स हैं जो टूल बॉक्स कंट्रोल कंसिस्ट करते हैं। तो ये हमारी फुल विंडो रहेगी किसके लिए, टूल बॉक्स कंट्रोल के लिए। ये हमारे controls हैं और कैसे कंट्रोल हैं, जनरल controls हैं जो हम मोस्टली यूज़ करते ही हैं। ये जो पूरा का पूरा आपको टूल बॉक्स दिख रहा है, टूल बॉक्स कंट्रोल, ये आपको IDE पर कहाँ पर शो होगा, ये आपको IDE पर शो होगा अपर लेफ्ट कॉर्नर में या मिड कॉर्नर में, पर होगा कहाँ पर, लेफ्ट साइड में। कैसे दिखता है, यहाँ पर आपको एक क्रॉस का सिंबल दिखेगा जो इस विंडो को क्रॉस करने के लिए होगा, यानी क्लोज कर दे हम इसे। ये जनरल टूल्स हैं, जनरल टूल्स पे कौन से कौन से टूल्स आते हैं। सबसे फर्स्ट टूल आता है हमारे पास पॉइंटर्स। पॉइंटर्स किस लिए किया जाता है, पॉइंट करने के लिए। किसी भी कंट्रोल को मूव आउट करने के लिए हम पॉइंटर पर क्लिक कर सकते हैं। लाइक आपने ये फॉर्म है पूरा, फॉर्म पर आपने यहाँ पर लेबल लगा दिया, लेकिन लेबल आपको यहाँ करना था, तो आप सिंपल क्या करेंगे, या तो आप उसे ड्रैग एंड ड्रॉप नॉर्मल कर सकते हैं, या पॉइंटर पर क्लिक कीजिए तब आप ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए उसकी पोजीशन को चेंज करने के लिए। फिर आता है पिक्चर बॉक्स। पिक्चर बॉक्स को किस लिए यूज़ किया जाएगा, जैसे कि नेम ही बता रहा है उसका, पिक्चर बॉक्स यूज़ किया जाता है पिक्चर को सेट करने के लिए। फिर आता है लेबल। लेबल क्या होता है, एक नॉन एडिटेबल टेक्स्ट के लिए यूज़ किया जाता है, जो कोई भी यूज़र लेबल का अगर यूज़ करेगा तो कोई भी यूज़र जो है वो रन टाइम पर किसी भी टेक्स्ट को एडिट नहीं कर सकता। लाइक आपने सबसे फर्स्ट लिख दिया Visual Basic प्रोजेक्ट और ये आपने लेबल पर लिखा है, यानी जो प्रोग्रामर है उसने लेबल पर लिख दिया Visual Basic प्रोग्राम या प्रोजेक्ट, तो रन टाइम पर जो यूज़र उसे यूज़ करेगा वो लेबल को एडिट नहीं कर सकता। जो लेबल है वो सेम एज it is रहेगा। अगर टेक्स्ट बॉक्स होता तो एडिटेबल होता, लेकिन लेबल एडिटेबल नहीं होता। और लेबल का यूज़ ही किस लिए किया जाता है, नॉन एडिटेबल टेक्स्ट के लिए। ऐसे यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स है, टेक्स्ट बॉक्स इसलिए होता है डेटा को एंटर करने के लिए, एडिटेबल टेक्स्ट को एंटर करने के लिए। फिर आता है फ्रेम। फ्रेम का यूज़ किस लिए किया जाता है, जो सेम टाइप के controls हैं उनको एक सिंगल फ्रेम में रखने के लिए आप इसका यूज़ किया जा सकता है। लाइक like, सबसे पहले आपने ऑप्शन में लिख दिया कि आप कौन से सब्जेक्ट्स पे क्लिक करना चाहते हैं, या फिर आप एग्जांपल ले सकते हैं जेंडर का। फ्रेम का मेन आपने लिख दिया कि जेंडर है, जेंडर के अंदर आपके पास टू थ्री ऑप्शन है, उसमें से किसी आप एक ऑप्शन को क्लिक कीजिए, वो जितने भी आपके पास ऑप्शन दिखेंगे, मेल है, फीमेल है, अदर है, कस्टम है, जो भी, वो सब आपको एक ही सिंगल फ्रेम में दिखेंगे। एक ही सिंगल फ्रेम के अंदर वो सब ऑप्शंस हैं, इसलिए हम उसको फ्रेम का यूज़ कर रहे हैं ताकि सब सिमिलर टाइप के ऑप्शन है, चाहे वो मेल है वो भी जेंडर है, फीमेल है वो भी एक जेंडर है, तो एक सिमिलर टाइप के ऑप्शंस के लिए हम फ्रेम का यूज़ कर सकते हैं। फिर आता है कमांड बटन। कमांड बटन किस लिए होता है, बटन होता है जिस पर अगर हम क्लिक करेंगे तो कुछ ना कुछ ऑपरेशन परफॉर्म होगा। और ऑपरेशन कैसे परफॉर्म होगा, जो इवेंट जो मेथड हम उस पर लगाएंगे उसके अकॉर्डिंग।
चेक बॉक्स, चेक बॉक्स क्या होता है, जहाँ पर हम मल्टीपल ऑप्शंस को चेक कर सकते हैं। फिर आता है ऑप्शन बटन। ऑप्शन बटन जिसको हम रेडियो बटन के नाम से भी जानते हैं एच टी एम एल में। रेडियो बटन या ऑप्शन बटन क्या होता है, जिस पर आप सिर्फ एक सिंगल, सिंगल ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। कॉम्बो बॉक्स क्या है, जिसमें मल्टीपल कॉम्बोज आते हैं। यहाँ पर आपको एक टाइम पर सिर्फ एक ऑप्शन शो होगा, जैसे ही आप ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे मल्टीपल ऑप्शंस आपको दिखना शुरू हो जाएंगे। फिर आता है लिस्ट बॉक्स। लिस्ट बॉक्स में क्या होता है, मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं कॉम्बो बॉक्स की तरह, बट यहाँ पर कोई ड्रॉप डाउन नहीं होता। अगर लिस्ट लंबी है तो अप डाउन का एरो हो सकता है, लेकिन ड्रॉप डाउन नहीं होता। एच स्क्रॉल बार यानी horizontal scroll bar and vertical scroll bar यहाँ पर होते हैं। टाइमर का यूज़ किया जाता है। फिर यहाँ पर ड्राइव लिस्ट बॉक्स है, D R I list box है, फाइल लिस्ट बॉक्स है। शेप्स बनाने के लिए आप शेप्स का यूज़ कर सकते हैं, यानी सर्कल है, रेक्टेंगल है, एटसेट्रा। यहाँ पर जैसे शेप का यूज़ किया जा रहा है, अगर सिंगल लाइन आपको ड्रॉ करनी है, लाइन के लिए आप लाइन का यूज़ कर सकते हैं। इमेज लगानी है किसी चीज़ पर, लाइक पिक्चर बॉक्स की तरह इमेज बॉक्स होता है, इमेजेस लगा सकते हैं आप। डेटा का यूज़ कर सकते हैं डेटाबेस के लिए, and O L object linking embedded, यहाँ पर इसका भी यूज़ कर, कंट्रोल का यूज़ किया जा सकता है। तो स्टूडेंट्स, यही था हमारा आज का टॉपिक। I hope ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी इस वीडियो को समझने में आपको कोई डाउट आता है then आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching my video.
हमारे channel study hack with MAHAK को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। Then comment करें।